शेरी पिजाब एम सिक्स अंडर तुअड़ा सारेयां दा बहुत-बहुत स्वागत है यह है दा नवजोध चलो शो आज दे इस शो देवेच तो अनुजी आया है नू कहने है अज इस प्रोग्राम देवेच गल बात चलेगी एक वड़ी प्यारी शक्सियत है उस देना उस्तो पहला आज पारत्दा रिपब्लिक डे है गंधंतर देव सापा जिनू कहने है असी जड़े प्राणे लोक उत्थों आये हुई है मैं प्राणे ची गिनन लापी है अपने ऑग वाक्याई नम्या देवेच ने खास करके जड़े बच्चे ने students दी मैं गल कर दी हुनी अकसर वो नम्या देवेच ने ते कहिया नो थोड़ा समा हो सकदा आया नो पर असी जड़े पहलना दे कही साल 10-15 साल जा उस तो पहलना दे आये हुई है उना दे मना देवेच व या शिरू हो जांदियां सी, जो दो प्रेड थे जांदे हूं दे सी, आपो अपने स्कूल्स दे वलों, आपो अपने कॉलेजिस वलों, जिनने साथे सुन वाले ने, उननों आज दे इस दिन दे खास तौरते में वदाई देनी हैं, ते अज इस प्रोग्रम दे वेच्छ, मैं आपने आल जिस शक्सियत नों शामिल कर जा रही हैं, उस बारे जे मैं देसा, कि वह बहुत प्यारी शक्सियत है, हर विले खिड़े रहना, हस्ते रहना, खुश रहना, उनना दा सुबा है, पर चैलेंज लेना, यह उनना दा अंदाज है, ते किसे भी कम नों सिरेचारना, म हो कम कर रहने, BC सिरकार देविच उनना दे जड़ी मौझूदा पोजीशन है, Executive Advisor, Stakeholder Relations and Communications, Premier दे ओफिस देविच, हो कम कर रहने, मैं अपने नाल अज शामिल कर रही हैं, Shruti Prakash Joshi Hranu, Shruti, welcome जी आया है, है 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 है है, है है, है है अजिवली अपने बारे में जादा बात नी करती ही, लेकिन आपने इतना इंस्स्त किया, so I am here with you today, thank you so very much. बहुत स्वागत है, सब तो पहला था मैं इही का लाज करना चाहूं नहीं है, असी पंजाब देविच बेठे हुंदे सी, तुसी दिली देविच बेठे हुंदे सी, गंतंतर दिवस दे, असी जडी प्रोग्रम देख दे हुंदे सी, most of the time, Shruti असी, टीवी देख दे दिली देविच महाल कुछ वख रहा हुंदा सी? बहुत प्राइड मोमेंट होता है, कडेट्स को सुभे से इतनी रिहर्सल हमारी होती थी, परेड परेड हम करते थे, थकते नहीं थे, क्यूंकि जो वो जब, I remember, Republic Day की परेड जो राजपत पर होती थी, वो तो थी, एक NCC कडेट्स के लिए एक और परेड भी होती थी, प्रा तो पेरासेलिंग करने का मोका मिला, ग्लाइड करने का मोका मिला, तो वो जो एक जब हम भी तरी टैनर में बैच के जाते थे और वो जो देगसि जब यह जाते थे जूफी तो पिर बेखते लोग बहुत जाने गाते परेड लेते थे उसका तो बिलकुल मतलब कह नहीं बेशक प्रीमिर दे ओफिस्टे तुसी होने कुछ सालना तो काम करना शिरू कीता है। मैं चौनी है कि जिनने साथे सुन वाले हैं वो जान सकन के शुरुती दा सफर के हो जासी तुसी होने ही मैंशल कीता है कि तुसी अपनी 10 प्लस 2 ते उस तो बाद ही पड़ाई जड़ी और दिली दे विच कीती है। बच्पन की थे बीतिया थोड़ा। बच्पन मेरा एक बहुत एक चोटा सा सिटी चोटी से सिटी है। इस कॉल राउटकेला इन ओरिसा। स्टील प्लांट है तो मेरे जो फादर थे वो स्टील अथोरिटी ऑफ इंडिया में काम करते थे। तो मेरे पड़ाईश राउटकेला में हुई। बहुत सारे लोगों को शाद पता भी नहीं होगा कि ये ताउन कहां पर है। बहुत सारे स्टील प्लांट यहां पर है तो मैं यहां पैदा हुई और एक बहुत ही बढ़िया बच्पन बिना टीवी के बिना विडियो गेम्स के गुद्रा हरे घर में पेड़ होते थे अमरूत के पेड़, आम के पेड़, मतलब एक बहुत ही जैसे कहते हैं कि I wish कि मेरे बच्चों को ऐसा बच्पन मिला हो, बाहर खेलने चले जाते थे, साइकलों पर स्कूल जाते थे, काम को दादी की आवाद आ जाती थी, घर आओ वापस, खाने का टाइम हो गया, होमवक करना है, so it was that kind of a life, पढ़हाई के अला पढ़हाई, हाँ यह जरूर होता था कि हर एक इंसान हर एक इंसान को जानता था, तो किसके नंबर कितने आए यह सबको पता होता था, so it was quite a interesting बच्पन, बहुत अच्छा भी था, लेकि क्यूंकि उस वाक्त रावकिला में प्लस टू के बाद बहुत जादा, like आपने पहले इंट्रदक्शन में बोला, एक ambition थी कि कुछ करना है, क्यूंकि मेरे ग्राइट परेंस दिली में रहते थे, और हम हर समर में छुटियों में नानी के घर जाएंगे वाला जो सीन था, दिली जाते थे, so I was very fascinated कि मैं भी बड़े शहर में आके फिर पढ़ाई करूं, after my grade 10, I moved to Delhi So Shruti, student दे तो औरते के हो जे सी, बहुत ज़्यादा ब्रिलियंट स्टुडेंट सी, जनो हुष्यार कें दे थे, class ती विच मॉनीटर हुंदे सी, अग्ये बैठन वाले हुंदे सी, के हो जे सी तुसी? ज़्यादा मतलब, no no, बहुत ब्रिलियंट मैं यह नी कहुंदे 90% टाइप्स, लेकिन jack of all trades, master of none, मतलब ठीक ठीकी था, लेकिन हर चीज में मुझे, I wanted, मेरी जो personality है, मुझे हर चीज का ना experience लेना होता है, तो चाहे वो singing हो, हालां कि मतलब अगर मुझे कोई गाना गाने को बोले तो मतलब वो बिचारा बंदा कानी बंद कर ले, बोदी में यहारा आवाज है, but I wanted to experience everything, so play school skits हो, plays हो, कुछ भी हो, you know, also, फिर जब मैं दिली भी आगई, you know, sitar सिखा, NCC, like I said, activities में गई, so I really wanted to experience everything, and I think यह जो चीज है, to experience everything, everything has kind of made me take chances in life. Okay, एक छोटे पंट टोटके एकदम इने वड़े शेहर देविचाजाना, वी देश दी राजता नी हुए, वो जड़ी ट्रांजिशन, जड़ी सीओ तवादी ओड़ी हो जड़ी सी? थोड़ी सी मुश्किल चालनजिंग थी, I would say, but because my brother was also in Delhi, and he helped me actually through, I would be really grateful to him. एक तो, I came from a convent school, चोटा वो गर्ल स्कूल, बिलकुल, जहां पे हम miss, miss, hello miss, hello miss, to DPS Matra Road, which is like a huge school, and co-education, लड़कों से बात करने में भी थोड़ी सी, you know, you feel a little odd, uncomfortable and all, लेकिन वो ट्रांजिशन, like I said, you know, my brother was there, and then, again, I said, for me, any challenge, so I would get into situations, knowing, दगदक होती थी दिल में, लेकिन मैं सोचे थी क्या होगा, जादा से जादा, you know, so I gave myself that challenge, and then because, another thing was there, इतनी reading की इतनी habit थी, इतनी पढ़ाई की, not पढ़ाई I will not say, but, you know, exposure through reading was so much, that I sometimes found that, you know, children की दिली में जो बच्चे थे या स्कूल की बच्चे तो उन पे इतनी नी थी कि उनकी बास activities बाके दूसरी अलग टाइप की थी, social, ये वो, तो मैं उनको अपनी knowledge से इंप्रेस करने के चक्कर में रहती थी, जो हो जाता था, so it was interesting, it was quite an interesting transition, but I think 11th was थोड़ा सा challenging, but 12th was just fine. So Shruti, जदू छोटी हुंदे हैं, तो अनुके पुछता हुंदा सी के बड़े हो के की बढ़ना, तुसी की कहन दे हुंदे सी? मेरा शुरू से जर्नलिस्स बनने का बहुत शॉक था. अच्छा शुरू तो इसी? शुरू से ही. बहुत छोटे पन में तो शायद कभी कादा पार, जब स्कूल में ऐसे लिखते हैं, सब ने लिखे होंगे, आप क्या बनोगे, बड़े होंके. पहले-पहले तो ऐसे कभी एरोस्तिस बन जाओ, यह वो इस तरह की. लेकिन जहां कक मुझे ठीक से याद है, from grade six, seven onwards, I always wanted to be a journalist. और उसका यह कारण था कि, मेरे अंदर ना एक, to tell stories, I'm like a storyteller. कहानिया लिखने, बनाने का, कहानिया बोलने का, बहुत शॉग था. I love telling stories, and I think उस वाक मुझे शायद यह लगा कि being a storyteller, being a journalist, and then looking at things from both sides, यह बहुत ज़ादा मेरे अंदर balance की, I think, ingrained है, also perhaps because I'm a Libran, कहते हैं कि जो Libra वाले होते हैं, उनका एक वो बालाई है, आप ही लिबरन है, if I'm not. So, उनका एक वो होता है, you know, कीडा, that you have to balance things, and you have to tell stories. So, शुरू से मुझे लगता था, की मैं ज़नलिस बनू, और ऐसे ज़नलिस बनू की मैं वार जोन्स में जाऊं, वहां से रिपोर्टिंग करूँ, you know, बहुत लिए दबंग टाइप की, I would like to go to places, just not sit on a desk. तो यह मेरे में हमेशा से जजबा था, तो वो फिर ऐसे हालात होते गए, दिरे, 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 कि ultimately वही हो जाएँ. शुर्ती, ऐह हुंदा सी, उना दिना देज़ में याद है कि जड़ी वर्दी हुंदी सी, युनिफॉर्म हुंदी सी, वही बड़ी खिच हुंदी सी, तुसी दस्या कि तुसी अन्सेसी देवेच वी सी, वह पाके भी तुसी अपने अपनो बहुत जंगा मैसूस कर देशी, मैंनु याद है कि उस्तबाद मेनु पुलिस्ती जड़ी वर्दी सी, वही बहुत अट्रेक्ट कर देशी, तो कि रनवेदी खबरां च हुंदे सी, तुआनु याद होना है ना, ओस्तबाद मेरे भी दिमाग देवी चीज़ां चल थी है कि मैनु वकीछ वाला जड़ा काला कोथ हुंदा थी हुट। ऑन्ना चीज़ां लगना आण अपन्नेह भ lonely चीज़ा, आपनें पार हो अथी होनेदी हुंदेशी। पर और उस्तरीमा हो हुंदेँ पर फिर भी उना चीजा ने बहुत जादा गैरी चाप चड़ी हुंदी सी, मीडिया दा इंपक्ट इना जादा हुंदा सी, हुंता, जदो endless opportunities होगी नहीं हो तो opportunities भी कट हुंदी हैं सी, आले दमाले कोई एह हो जी women figure हुंदी सी, जदो देखके लगदा हुंता सी के भी मैं एक जगी women journalist साबत हो सकती है, कोई तो आड़ी inspiration रही है? Not as a journalist really, लेकिन I think घर में ही my grandmother, my daddy, who came from Pakistan, my dad was born in Lahore, तो हमें partition की जो stories बताती थी, उसका एक बहुत गहरा impact मुझे पढ़ा, किस तरीके से वो निकल कर आए, you know my father, उनको किस तरीके से जॉब मिली, पढ़ाई कैसे की, एक वो inspiration बहुत मेरे थी, and then my mother, so my mother belongs to a very conservative family, और उनकी like home schooling, although she went up, she did her B.A., she did her M.A. from Pilani, लेकिन वो बहुत एक sheltered घर से आती है, और उन्हों ने भी सारे, you know, shackles break करके, उस जमाने में, in the 60s, she was one of the first persons to try flying. अच्छा, वाँ. लेकिन जब मेरी नानी आई उनसे मिलने, हॉस्टल में, उन्होंने देखा कि ये लड़की flying flying करू, उन्हों इमिडिटली बन-बन सब करभा दिया. So, अभी भी मम्मी कहती है, कि अगर वो नहीं होता, तो शायद में आज पाइलेट बन जाती. फिर मेरी मम्मी ने 50-55 की एज में जाके कार चलानी खुदी सीखी, कि मैं करूंगी, वाइ शुद आई stop. So, you know, I saw those figures in my life, and I thought, मतलब, इंसान अगर कुछ भी करना चाहे, तो कुछ भी कर सकता है. Last, उपर से, नवजो जी, the home that I came from, कभी हमारे घर में ये नहीं हुआ कि, you know, my brother who's older, कि उसको ज़्यादा opportunities मिली, या मुझे कम मिली. तो वो, ये जो atmosphere था ना, इसने बहुत encouragement दी. So, वी अपने आपते वीच एक प्लस पॉइंट हो जांदा, कि जदो हो जड़ा महौल हो पॉजिटिव मिल जांदा, कि ही वरी है कि महौल नेगिटिव मिल जांदा, तुसी रिजिस्ट कर देओ, जान तुसी ज़्यादा ओचीजां भी तो हनु पुष्कर दी है, पर महौल जड़ा environment सी, जो सारा बहुत ज़्यादा पॉजिटिव सी, शुरुती, दिली आके फिर प्राईदा तुड़ा सलसला शिरू हो गया, तुसी किया कि रीडिंग दा तुसी खास करके बहुत शॉक रख दे सी, ओ जड़ा शॉक सी, ओ तुड़ा पैशन सी मन लगदा, होन तक बरकरार हैगा, तुसी पढ़ दे रहे हैं यो कुछ नो कुछ है? ट्राई कोशिश तो यह है, अब इन फाक्ट जब से चश्मे लग गई हैं, तब से रीडिंग थोड़ी सी काम हो गई है, लेकिन बुक्स अभी भी खरीदने का बहुत शॉक है, उतना समय नहीं मिलता पढ़ने के लिए, लेकिन I like to be surrounded by books, मुझे books बहुत पसंद है, and I remember जब बच्पन में भी, like I said, हमारे वहाँ ज़्यादा बड़ी libraries वगएरा नहीं होती थी, जब भी पापा जाते थे कालकटा, गिफ्ट्स जो आते थे हमारे लिए वह बुक्स ही होते थे, बुक्स के लिए, बुक्स के साथ जो लगाव है वो अभी तक है, और मैं जब Canada मुव कर रही थी 1999 में, अब तो बहुत साल हो गया यहाँ, तब भी मेरा एक काटन बुक्स का पूरा आया था साथ, जब हमने घर बनाया तब मेरी सबसे बड़ी ख्वाहिश थी कि एक कमरा होना चाहिए, लाइडरी के तौर पर जहां पर मैं अपनी बुक्स रखूं तो, यस, आपने पढ़ाई के बार मैं पूछा, सो अफर दूइ मैं 10th from Raurkila, दिल्ली आगई, मैं अपना प्लास टू किया, उसके बाद उनिवरश्य अपड़ी से बीए किया, इंग्लिश लुचिछा में, मिरानदा हाउस से, मास्टर्स किया, अगें, उनिवरश्य अपड़ी आथ फाकल्टी, मिरानदा हाउस मास्टर्स किया, So, that has been my education journey. so education अपनी जड़ी पड़ाई सी formal पड़ाई खातम करन तुबाद की तुरंथ मीडिया ते वे चागए जा कोई होड़ तुसी जॉबस भी की थी नई after my master's एक ना पोस्टिंग निकली थी PTI की वो रिकूट कर रहे है trainee journalists को तुसका एक open all India exam था वो एक्जाम मैंने दिया and fortunately I think from all over India there were about 20 or 25 journalists, trainee journalists जिनको जो चूज़ वे और फिर हमें एक साल की intensive training दी गई in fact very interesting I think आपकी शेरे पंजाब में भी शायद काफी बार सारबजीत पंधेर भी आया है वो भी मेरे कॉलीग रहे है हम दोनों ने PTI साथ जॉइन किया था SPS Inc है बहुत सारे भी हैं जो पंजाब में भी हैं जोनों ने मेरे साथ PTI जॉइन किया था तो जो एक साल की जो intensive training थी ना नवजोजी I mean again I'm very lucky कि ऐसे journalists ने हमें train किया और मेरा, you know I'm very lucky कि NK Razdan Jai Shri Subramanyam और फिर बाकी लोगों के साथ काम करने का मौका मिला वीर सांगवी, अचंदन मित्रा तो I'm really lucky कि ऐसे लोगों ने mentor मुझे किया और so yeah it was fantastic PTI में मैं कम से कम 5 साल तक रही और बहुत सारी stories फाइल की तो बहुत अच्छा सफर था वो शुरती उना देना देवेच जदो हुन एजनसी देवेच तो अड़ी खबर जान दी सी तुसी खबर लेते सी क्योंकि एजनसी देवेच ता नाम एजनसी दाही ओना PTI ओना तो अनू बाइलाइन नहीं मिल दी सी और जड़ा एक फर्क है किसे एक खास मीडिया हाउस देना जोड़ जाना ते थ्वाड़ी अपने ना दे खबर चपनी जाँ एजनसी दे ना दे खबर चपनी कदे इस गल्दा तो नो हुन दी सी कमी मैसूस के नहीं मैं किसे मीडिया हाउस चुकम कर दी हुआ एजनसी ते विच ना कर दी हुआ कदे इस तरह मंच ओदा सी जहां किसे होर वजा करके तुसी फिर पीटिया इचाड के कुछ होर जॉइन की था इस पर्टिकुलर रीजन के लिए तो नहीं लेकिन जब मैं पीटिया में थी उस वक्त भी ट्रेनिंग के पीटिया मैं दोरान तो हमें अलग-अलग डिपार्टमेंट में भेजा जाता था। एडिटोरिल डिपार्टमेंट में स्पॉट्स थो गया, एक्स्टर्न डेस्कोगया, पॉरंड डेस्कोगी और हमारी शिफ्ट्स होती थी तार रात के दो बजे तक होती थी फिर PTI की van drop करती थी, तो वो तो training period था, लेकिन after that, कई बार जो था, हमें, again, rotate तो करते थे, अलग department से, जब reporting का समय आता था, तब उस वाथ PTI में एक नई service शुरू की थी, called PTI MAG, magazine, जिसमें features होते थे, तो मुझे बहुत शॉक था feature writing का, तो मैंने, I asked myself की, I want to join PTI MAG, तो उसमें byline देते थे, और ये लेकिन newspapers पे dependent होता था, कि वो byline चापे या ना चापे, so I was actually fortunate enough कि कुछ stories जो मैंने ऐसी की, जिसमें मुझे byline मिली, और PTI का फाइदा ये था कि वो जो byline थी, अगर 10 newspapers ने वो story पिक अप की है, तो 10 bylines आपको मिलेंगी, तो एक example थी, the story that I did on Phoolan Devi, वो उसका impact इतना था, कि at least 12 और 13 newspapers picked up that story, and वो byline के साथ चापी थी, so which was very, very exciting for me. Shruti, ज़ो तुसी अपनी गल शेयर कारहे हो ना, किते किते मिनू अपना भी नाल यादा रहा, ज़ो अपनी ज़र्नलिज्म दे स्टूड़न सी, मैं अपनी ज़र्नलिज्म दे विच मास्टर्स कारही सी, ता हाले साधा अठ स्टूड़न्स सी, अठान दे विचो तेन लड़कियां सी, ते पांच सदना लड़के सी, Phoolan Devi Jalander राई, Phoolan Devi, ज़ो MP बनन तो बाद, पहली जलंदर आई, ज़ो अपनी एक्साइटमेंट सरकत हाउस ते विच फूलन देवी ने ओना सी, ज़र्न देवी करना, तो ओ इंट्रव्यू करना, तो ओ इंट्रव्यू असी राल के किती, ते नाल Phoolan Devi दियो हैं, सारे यानदा ही सनोना ने बाई-लाईन दिती, आठ दे, आठ नो ही सनो, सारे यानदा ने ज़ो ने अनकरेज करने दे लिए, ऑर जो थेल मिल्ता है ना, तो सी यो बाई-लाईन, I mean, that thrill is really exciting, I don't know, मैं डिसक्राइब नहीं कर सकती, बट जो पहली बारी जब आपकी बाइलाइन चबती है तो वो, you know, feeling ही अलग होती है, absolutely पुलन देवी के इंटव्यू से मुझे याद आया, ये इंटव्यू मैंने किया था, वो जेल से अभी चूटी-चूटी थी अच्छा और उनकी शादी हो गए थी, और दिल्ली में शी वस लिविग एक फ्रेंच फिल्मेकिंग कंपनी थी, वस वांटी तो मुझे मुझे मौका मिला उनसे उनकी जिंदीगी के बारे में बात करने का, ये इंटव्यू दो फेज़स में हुआ था, पहले फेज में तो वो चल्दी खतम कर दिया था उन्होंने, शी जस वॉक्ट अपन शी वेंट, और मेरी जो फोटोग्रफर थी, हम एक दूसरी के चेहरा देख थी, आप क्या करें, ये तो उटके चली थी, पिर हमने फिर दुबारा से उनसे अपोईमेंट लिया, बहुत इंट्रेस्टिंग एक्सपिरें फिर उट जस किसम देनाल उदा मर्डर कीता गया, जदो तुसी क्लोजली कहिया नू देखिया हूंदा, तो अडिया थी, सामने बहुत सारे लोग रहें, जड़े खबरां देख देया, उननू तुसी इस तरह जान्दियां भी देख देया, उननू किसे तरीके देनाल जंद रहा हूएगा कियो किस-किस चीज जो गुजरी सी ते अज ओदा एयंत होया, बिल्कुल, और जब वो इंटिव्यू भी जो, वो फीचर था, जब वो इंटिव्यू चल भी रहा था, जो जो लाइन ऑफ क्वेस्चिनिंग थी, शुरू से यूज्वली, तो जिस तरीके से व हुआ था, और अगर आप, I don't know how to explain it, बनवजोद, आप बिल्कुल सामने बैठके किसी से बात कर रहे हैं, और लंबी बात कर रहे हैं, और अपने experiences आपके साथ share कर रही हैं, उस वक कोई मखोटा नहीं है, just एक औरत, जिसके साथ, पता नी क्या क्या भीता, इतना जादा नहीं कर देकितने उन्हों नहीं टेने बेहमाइ में ब्रहμans कुमारा या क्या क्या, it was a story of a very vulnerable, helpless woman, which is society नहीं ये बना दिया था, बिलकुल, या, वेया वेया अन्व अनव तो हमतलब, और सो मने stories, you know I got a chance to speak to Dara Singh as well, you know just before I think few years before he passed away, मैं उनके धर गई थी, दिल्ली में उनका धर था तो जब यू ऐसे personalities के साथ जब आप मिलके बैट के बात करते हैं न तो जो उनकी image बनी हुई होती है न आपके दिमाग में उससे बहुतर डिफरेंट होते हैं तो इसलिए मुझे ये features, personality interviews करने का बहुत ज़ादा shock है to understand I remember जब मैंने जगजीत सिंग जी का interview किया था एक बार इंडिया में किया था एक बार आक्चली वैंकूवर में किया था अच्छा वो यहां वैंकूवर आय थे तो I went to meet him और वो hotel room में वो अपना kurta press कर रहे थे अच्छा तो मैंने उनको का कि आप इतने बड़े गजल सिंगर हैं इतने रिनाउंड हैं तो क्या हो गया इंसान को अपना काम तो पुद करना ही पड़ता है और उन्होंने इतनी शिदद से अपना kurta press किया उस इंटिव्यू के दुरान जए एक भी उसमें सिलवर्टी इसे मेरा शाम को performance है and I have to make sure कि मेरा kurta अच्छे से press है मैं ने से नीचे होटल वालों को नहीं देना laundry चोटी-चोटी जो चीज़े होती है जाखिर हुसें जी से मैं मिली उनसे जब बात हुई चोटी-चोटी tidbits होती है ना वो एक कहीं ना कहीं उसकी चापना रह जाती है ना I think इससे आपको भी बहुत ज़्यादा सीख मिलती है बिल्कुल शुरती मैं understand कार सकती है क्योंकि मेरा भी यही passion रहा कि मैं personality interviews करने बहुत पसंद कर दी है क्योंकि तुसी actually ओ जड़िया लेयर्स होनी आना हो उत्तर है जदो कोई इनसान खबरां देविच आजन दा कोई celebrity हो जन दा ओथ वानू ओई देस रहा है पर उदे अंदर किया ओदे पिछे जड़ी जड़नी है जो feelings आओ तुसी explore नहीं कर सकते हुंदे उना सुर्खिया देविच ओना खबरां देविच ओमीडिया देविच होन दे आते अपनों भी पता के केडिया जड़िया चीजाने वह बहुत वरी है दबिया रहे जनिया जनलुकिया रहे जनिया फिर एक न्यूस पेपर निकलता है दिली से अभी भी निकलता है देपाइनियर इसके एडिटर होते थे चंदर मित्रा साथ तो वहाँ पे अगैं फीचर्स में ही जाने का मुझे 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 मुझा मिला and the editor used to be, I remember I think Kumila Raoth होती थी आप पतानी कहां है वो, इतने साल पुरानी बात आपने मुझे याद दिला दी पुछ साल पाइनियर में काम किया where I honed my skills as a feature writer क्युकि हर संडे को हमारा जो संडे स्पेशल लाफस्टाल सेक्शन आता था उसमें features चपते थे तो काफे research करने का मौका मिलता था आपको हम editorial meeting के दौरान discuss करते थे कि कौन सा feature लिखना है इस संडे को और पर जो research होती थी उस जमाने में ना तो internet होता था धंका मेरे खाल से तो शायब था ही नहीं Google, Google तो था ही निउस्पन लाइडरी होती थी newspaper के office में और हम लाइडरी एसिस्टेंट को कहते हैं इस पे फीचर करना है इस पे सारा हमें materials निकाल के दो तो लाइडरी में research करते थे फिर interviews मैं अभी सोच रही थी नवजोग उस वाप तो सेल फोन भी नहीं थे नहीं थे बिल्कुल शुरुती मैं ओहीं गल शेयर कर दी थोड़ी नाल के मेभी साड़ी सोन वाले कई इना गलन सोन की हरान भी होगे कई को रिलेट कर सकते अपनी experiences दे नाल मैं जो दो हिंदुस्तान टाइम्स ले पोस्ट ओफिस तो मैं अपनी नियूस पेज नहीं होंदी सी ते तन वजे डैद लाइन सी मेरी जलंदर तो नियूस तो अपना सारा कम करके उस तो बाद स्कुटर चुखना जाके पलाँ पोस्ट ओफिस तो पहुंच दे हैं तो फॉन इमेल्ट भी नए सी लंबी लाइन दे विछ लग जाना? मैं लगतर कड़ी देख जाना तिन वज के पांच मिन्त हो गहा, तिन वज के दसमिंट हो गए, मेरी न्यूस लेट हो रही है, फैर, न्यूस चल गई से तिन वज के दसमिंट से चल गई, next day news carry नहीं होनी, बड़ी निराशा होनी अश चीज ती, ते उसटों अगले नहीं होने नुस कैरी कर ले नियो बाई-लाइन लाख ही नाल कर दे नाल कर दे और जो दी में होर वी ज़्याद अभाय स्मूरी और ओ सी मेरे सारे जड़े गाले या खबराँ पढ़के ट्रांसलेट करके दिली पेज दिती ही खबराँ देखो ना फोन होंदी सी, ना कोई इस तरह दा इंटरनेट सी, ना कोई इमेल होंदी सी, पर कम कर अंदा जड़ा पैशन सी हो, ज़रूर होंदा सी. I know landmines होती थी हमारी और मुझे अभी भी याद है कि जो press notes होते थे, press releases या media advisories जिसको कहते थे, लोग खुद आकर देते थे office में, यह press conference होने वाली आप इतने बज़े briefing होगी, आप पहुच जाएगा, या phone, किस phone तो एक common phone होता था हमारे news room में, I remember, Hindustan times में, common होता था, और त जो भी आपकी beat होती थी, कि यहाँ पर press conference है, so it was like I was just thinking कि हम काम कैसे करते थे, अब तो और ना कुछ social media, ना कुछ जो source होता था news का, वो बिलकुल authentic होता था, उसके जाके हम मिलते थे लोगों से, बाते करते थे, verify करते थे news, फिर news चकती थी, बहुत actually exciting और बहुत credible, तभी त ना भरोसा था. Stories तो मैंने बहुत सारी की है, अब जो आग मैं अपना portfolio ही देख रही थी, बहुत सारी interesting और challenging stories की है, एक story बहुत interesting थी, जो became very challenging, is because जो IS का results निकलते हैं, तो उनके जो topper थे, तो मुझे नाम याद नहीं है, तो मुझे मुझे मौका मिला, क्यूंकि मैं freelance भी करती थी site में, और some magazines, तो मुझे एक magazine से offer आई कि उनका, जो जो जनोंने top किया है, उनका interview करना है, तो मैं चरी गए उनके साथ, उनके घर पे interview करने, उनको ये नहीं पता था कि मैं हिंदुस्तान टाइम्स में भी काम करती हूं, तो उस interview का शुरू होने से पहले, वो किसी और से बात करे थे, तो जो होते हैं कि tutorials वगारा, जो I become an IS officer, talker, आप, you know, मेरा वो ले लीजे, something like that, तो he said कि मैं उस organization को interview देने के लिए पैसे लूँगा, तो मुझे ये बात बहुत खराब लगी कि, you know, ये हमारे civil servant है, अभी तो ये, इनका recruitment ही हुई है, इनोंने अभी से पासे लेना शुरू क उनको बताई, उनको बताई, उन्होंने का, इसकी तो स्टोरी बनती है, कि IS stoppers क्या कर रहे हैं, but he said, and I, you know, Pankaj Borov, I said, sir, लेकिन, he did not know, कि ये, मैंने, as a reporter, सुना है, he said, कोई नहीं मैं बेख लूँगा, चग दो फटे, he always used to say this, चग दो फटे, तो मैंने कर दी स्टोरी, स् in Hindustan Times at that time, कि, you know, IS stopper demanding money for interviews, ऐसे कर के स्टोरी कर दी, तॉरी तॉरी कर दी, तॉरी तॉरी कर दी, तॉरी तॉरी कर दी, ये मैंने सुना है, I am telling you, आपका क्या कहना है, he did not comment, तो स्टोरी हो गई, चली गई, छब गई, प्रिंट हो गई, आग या लीगल नोटे साके से, अच और एडिटर के आफिस में जाना, क्योंकि हमारा Chief of Bureau से काम पढ़ता था, Chief Editor के रूम में तो बहुत कम जाना होता था, जब वहां से आया बुलावा, तो मैंने का भई, कुछ तो कर बाद है, so he came and he said, we have been served by legal notice, आपने ये स्टोरी किया है, और ये defamation claim कर रहे हैं, तो क्या कहन मैं तो डर्टे डर्टे मैंने सारी स्टोरी बताई कि भई, ऐसी बात हुई थी और मैंने पंकर सर्च से पूछा था, उन्होंने का आथा स्टोरी करो, so story has been done, so he said, तुमने सोना था, ये correct है, मैंने का हाल जी, ये बिल्कुल correct है, मैंने सोना था, so don't worry, our legal team will take care of it, so मुझे इ good by me, and they said, our legal team will handle this, don't worry about it, फिर उसके बाद थोड़े लॉयर्स के चकरवकर कटे, वो केस रफा रफा हो गया, so ये बहुत इंट्रेस्टिंग वाक्या हुआ था, और एक और वाक्या मुझे याद है, जो मैंने अपने को रपोर्टर उतपल होते थे, उनके साथ मिलकर किया, और उसमें था कि जो एर होस्टेस वाली कंपनीज ने होती उस जमाने में बहुत सारे होई थी, लॉक्स अफ गर्ल्स वो जोइनिंग ये नई नई प्राइवेट एर लाइन्स उस ताइम हुई थी, और बड़े सारे ऐसे फ्रॉड टाइप के आगे थी, और आगे थी, और हम आपको एर होस्टेस की बना देंगे और बना देंगे और जूट पैसे वैसे लेके फिर उन बिचारियों को को जॉब ने मिलती थी, तो मैंने और उत्पल ने सोचा कि क्यों न हम प्रॉस्पेक्टिव कस्टमर बन कर जाएं का बहांड़ा फोड़े, तो वो हम बन के गए और उत्पल बना मेरा भाई और मैं बनी प्रॉस्पेक्टिव एर होस्टेस, हाना कि मैं एर होस्टेस तो किसी भी तरफ ते नहीं दिखती थी, लेकिन आपने का ट्राइ करने में क्या जाता है, तो वी गॉत पैसे लेते हैं, उनका क्या है, ये वो, all of that stuff, and then we call them up afterwards to say that, you know, you guys are defrauding people, क्योंकि हमार पास बहुत सारे complaints आई थी, उसके बेसे पर हम गए थे, and, but वो story, I think, वो हुई नहीं, क्योंकि I think they backed out, or they apologize, और उनने पैसे वापस कर दिये, जो clients के, तो वो story हो नहीं पाई, पर ये बड़ा इंटरिस्टिंग सा वो था कि हम, you know, ऐसे बन के गए, पर हुण एक आउरत हुण देना थे, बेंग लड़की है, बहुत वरी असी एगलना कर देयां, के वी, suddenly challenges थोड़े जोड़े वक्री किसम्दे हुन देया, especially जदो मीडिया देविच काम कर देयां, जड़ा नियूस मीडिया है, थोड़ा ज़ा डिफरेंट है, overall अपा मीडिया द करना लियां कुडियां नो इनना पॉजिटिव नेगादे नाल देख्या भी निसी जानता हुन्दा, ओस जमाने देवेच अन्या ज्यादा ओपरचुनिटीज भी नई सन कुडियां देले, ओपरचुनिटीज लब के आप लेनिया पेंदियां सी, फिर अड़के खाड़ना आपते लई, सारा कुछ हमेशा चंगा-चंगा जड़ा एक्सपीरियंस हो नई भी हुन्दा सी, पर ए हुन्दा सी कि तुसी उस माडे माडे देविचो भी निकल के अपने आपने आपनों कि दां स्टेंड कर देओ, मैंनू उमीद है कि थ्वाडे नाल भी जरूर को कुछ नेगेटिव गलांजेडियां थ्वडे नजर चाहियां हो गी है जा रस्ते देविच कुछ ऑप्स्टेकल्स भी कदे बढ़ियां हो गियां कियो नहीं जिकर करना चाहोगे? बहुत जादा नेगेटिव तो नहीं अवजोजी बिकाज दिली में उपरचुनिटीज वर क्वाइट अलोट फो विमन और पीटिय में भी बहुत सारी महिलाई थी जो काम करती थी हिं हिंदुस्तान ताइम्स में भी तो उस तरीके से नहीं लेकिन एक जो सटल डिस्क्रिम इनेशन होती है ना वो थी कि सॉफ्टर स्टोरी दे दो लड़के दो लड़के दो यह लो यह लो थी कि चलो तुम यह वाली सॉफ्टर स्टोरी कर लो तो मैं बोलती थी नहीं अगर कोई दिमन्स्रेशन है मैंने तो जाना है I have to go and cover it in the middle of it और इंडिया के दिमन्स्रेशन स आपने देखें कैसो होते है इट इस नॉर्थ की चार लोग खड़े हो गए और वो हो रहा है वहाँ पर सो एक सो वो होता था सम्टाइम्स बट यू हाफ तो स्टैंड जैसे आपने कहा कि आप एक स्टैंड अपको लेना पड़ता है and you have to tell your bosses कि नहीं यह नहीं होता को तुम करदेरे मलेशिया दिविच का dziते मीडिया दिवीच का म्लेशिया दिविच के ए गार नने नोकिषी कीति किा किन्धे मलेशिय देरु ने इनस्वार नोतिस्किति कीति कर से जड़ू हुछी है वी कोई इटिर कहां रहें ऐस तेंदे ूशिछ कर ब्हूंichtig है श्रड़ टॉर तो अनु चंगा लगदा सिगा काई वर सानु एवी चीज हुंदी है कि जए तुसी लगातार फीचर लेखी जारे होते तो अनु इस चीज दा ही हो जन्दा कि शायद तुसी सिर्फ फीचर ही लेख साथे और शायद कोई हाड स्टोरी तुसी कर नहीं सकते इस एक डाइब अखाई निश प्रिंट इस पर जारे है निश तुसी से इंडा नहीं आपका था तुसी से लगाता थाएं प्रिंट इस पर सुद्स्टे लगाते ते जो कॉमन पीपल आ के वहाँ पर उन से डिर्क बाठचीट कर सके तो इसा होता था तो मेरे एडिटर ने बोला कि यह स्टोरी कवर करनी है कि ऐसे जो इंटराक्शन होते हैं प्राम मिनिस्टर के साथ इकिस तरीके के होते हैं यह मताँ होते हैं कि इसमें कुछ असलियत होती भी है कि नहीं है तो you do a तो मुझे नहीं बोला गया I think they told somebody else so उस दिन I did not have a story so I had to fight my way through I said nahin I will do this story oh prime minister's house clearance लेनी पड़े मैं कलो clearance doesn't matter so what you know so that nahin नहीं वो experienced है उसने political beat पहले cover की हुई है उसको करने दो so I said nahin you know I will do this story and I will make sure so I did that story I remember लड़के गई थी वो story करने और वो इतनी अच्छा उसका reception हुआ that I did a follow up story on this then they asked me to do so यह जो एक stereotype हो जाता है कभी कबार शृती एनी लगदा कि आपने अपनों प्रूव करनों सानों ज्यादा effort करनी पेंदी है कभी कभी definitely and I think जो जी I think it's become मेरे खाल से एक part of our DNA यह जो fighting spirit है यह उस ताइम लगता नहीं है that you're doing you're actually fighting for something जो privileged class मैं कहलों इस वाप gender एक तरीके से privileged class होगी उनको हर opportunity असानी से मिल जाती है I think inbuilt हमारे अंदर for women there's an inbuilt fighting spirit कि यह तो हमें करना ही करना होगा तो वो उस वाप चाहद ऐसा लगता नहीं है कि आप कुछ extra effort कर रहे है because आपके अंदर एक यह inbuilt system I think it fit हो गया है you know from the societal I mean जब बच्चे पैदा होते हैं तो यह नहीं होता हो every child is different but the way you grow up the kind of stories that are told जो conditioning आपकी होती है आप जैसे मेरी नानी थी मैं उनके साथ रहती थी उनका इतना वो होता था साथ बज़े अंधेरा हो गया घर में होना चाहिए so वो इस फाइटिंग कि भाई क्यों होना चाहिए you know मैं मंडी हाँ जाती हू मैं you know I learn sitar मैं NCC में हूँ मैं socializing भी करूँगी मैं ड्रामा में भी लूँगी मैं स्पिक्मके में भी हूँ मैं क्यों साथ बज़े घराओ so you know there's always that fighting thing so I never really cared for it होते थे जगड़े as usual ये मैं घर personal बात बता रहे हूँ कि घर के लेकिन professional space में भी you have to fight your way through कि you know you will do it मैं करूँगी और कभी-कभी कि थोड़े सी you know disappointment भी होती थी ठोड़ो यार क्या जगड़ा करना it's okay you know so that has always been there but I will say कि बहुत ज़ादा तो I really don't think that I have faced too much in fact यहां आके मुझे वो थोड़ा सा ज़ादा लगा rather than actually in India okay यहां आकर जदो तुसी कह रहे हो न इथो धी गल कर दिया मज़े दर गली है शुरुती मैं लगा तर पंजाबी बोली जारी हो तुसी हिंदी लगा तर बोली जारी हो मैनू मैसूस नहीं हुए है मैनू मैसूस नहीं हुए होना मैनू पंजाबी बहुत वद्धिया धंग धंग नाल आंडी है is that okay I can understand Punjabi अब तो मैं पढ़ भी लेती हूं जो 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 I have thought myself that's very good yeah so I can read पूरे बहुत बड़े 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 पारेक्राफ्स तो नहीं but headlines पढ़ लेती हूं I can read that now ठीक अभी भी थोड़ी दिखकत होती है so Canada on the Kimi plan बढ़ गया so Canada actually मैं तो नहीं आना चाहती थी my husband wanted to come and we were living he was a journalist too but then he moved to media relations and public relations but मेरी तो अच्छी जॉब थी everything was fine I was doing well but he wanted to explore कि चलो लार यहां पे तो सारा कुछ देख लिया देखते हैं दुनिया में क्या रखा है and दुनिया मतलब Canada ही था दिप्लोमाट उनका कुछ इंटव्यू था and I had also met जब हर्ब धालिवाल revenue minister थे उस दमाने में वो दिल्ली आय थे तो उनका भी इंटव्यू किया था तो वहां से ऐसे idea है कि seems like Canada is a good place तो ऐसे बातों बातों मैंने Bob Bragg से पूछा is Canada accepting immigrants and they said हाँ apply कर दो हमने का apply करने से पहले ज़रा घूम कर आते हैं तो हम 96 में ऐसे इधर आए Ottawa आए और Vancouver आए घूमने no family at all I just knew one friend here in Vancouver Ottawa में मेरे husband के uncle रहते थे but then he passed away before we moved तो Vancouver में सिरफ एक तरें थी तो हम आए घूम के obviously इतना सुन्दर शहर है और अगर अप संबर में आए तो किसका मन महीं करेगा कि you know चलो let's see what this place has in store for us जाए हमने पेपर भर दिये पेपर का बाए हमने पता भी नहीं चला आतिंग छे महने में ना को इंटव्य हुई ना कुछ हुआ आगए और बस पैक किया और चलो देखेंगे let's see so इस तरीके से आने का बना never realized that you know decision that we took और ऐसे ही तुक्य में कि चलो let's see will now culminate into almost 22, 22 years 23 years now पर शुरती जिस शेर देविच अपना कोई नहीं है उवी अपनी देश तो इनी दूर ओंदे यां तुसी अपने नाल लेके की ओंदे होथों ओथों तुसी बहुत सारा प्यार लेके आ रहे हो पर मंदे विच तो अड़े अपने अंसर्टिंटी भी परी हुई है कुछ तो अड़े हैं मंदे अंदर फीर्स भी है गी है ते भी ओथे जाके पता नहीं की होगा की नहीं होगा तो अवरॉल जड़ा अंदे ही सार तजर्बा हुए है की हुज अजी बहुत चालंजिग भाणजिगा अणवजो जी डिली तो से लिए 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 अगे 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 वो भी मेरी फ्रेंड की बहन थी आप रहा था कि किस तरीके से बनाया जाए तो सारी बाते बात में बदा चली यूँआ रहा था वेल्थ एप्सपरेंस सब जगा अप्लाई करा बट मीडिया का एक चीज है विच आ थिंक यू विल अग्री is जो कोंटेक्स होता है जिस कोंटेक्स में आप लेखना चाहते हैं जिस कांटेक्स में आप वो काम करेंगे उस कॉंटेक्स को समझना भू जरूरी है अग लगा योना वщееुन तो जहाता की विपार छोंगे I do not know how things are done here तो जब तक उस चीज की grounding नहीं होती, उस चीज की समझ नहीं होती, who's going to hire you? But even then, based on, you know, my experience, Vancouver Sun offered कि तुम इंटर्शिप कर लो free में, मैंने गा, मैं सरी से वांकूवर जाओ, वो भी free में काम करने, it doesn't make sense. My daughter was two and a half years at that time, so उसको भी देखना था, हम घर में, तो it was very challenging, retrospect में तो हर चीज बड़ी romantic सी लगती है कि हां कर लिया, but उस वाक, it was challenging and I remember, यह बहुत मुझे दिमाग में होता था कि बस एक ऐसी जॉब मिल जाए, जिसमें इतने पैसे हो कि मैं इंडिया के टिकेट खरी सकते हैं. किनी देर बाद वापस गए फिर, वापस एथ हो, क्योंकि हर एक दे मंदे विच एचीज सहुं दिया, ज़ो तुसी यह आजने है, कि एक वरी वापस जाना, एक वरी वापस जाना, पर उस तुबाद आ के थोड़ी तुसी लंबे समेबाद जाने हो, फिर टेक जाने हो. फिर एक साल बाद दोबारा गई है, तए खेर, फिर किते कम करना शुरू कीता सी? फिर उसके बाद, मैंने, I got a job as a editor of a new magazine, South Asian Life, एक नई magazine शुरू हुई थी, और जब मेरा interview हुआ, पुबिशर के साथ, तो I was very surprised, because they said, हाँ, I will hire you as an editor, और मैं तो कि एडिटर तो बहुत बहुत बढ़ी थी, तो ये एडिटर कैसे मुझे हार कर रहे हैं, you know, मतलब फिर कितने reporters होंगे यहां, कितने sub-editors होंगे, यह क्या, पर वो कुछ नहीं था, एक ही बंदा था, जो मैं ही थी, so stories भी मैंने करनी थी, editing भी मैंने करनी थी, Quark Express में लेयाउट भी मैंने करना था, तो सारी चीजें तो I thought, अच्छा, so media scene यह है यहां पर, मतलब कि एक बंदे ने सारी चीजें करनी होती है, so that was the first जटा, okay, I mean, I'm talking about the South Asian media at that time, yeah, so मैंने काम किया, I think, एक बहुत अच्छी उसकी ओपनिंग भी हुई, 2000 में, I think, but he didn't pay me, अच्छी पैसे लिए, and a very, very bitter experience I had with the gentleman, Tara को, my older daughter, I had to put her in a daycare, and daycare की फीज उस वक्त 525 डॉलर्स थी एक महीने की, which as new immigrants was huge for me, you know, in 2000, तो उसको बिचारी को में छोड़ के जाती थी, वो रोती थी, बहुत मतलब, you know, फिर जैनते मेरे हस्बन ने ऐसा किया कि मैं Saturday Sunday काम कर दूँगा, दो दिन तुम, you know, घर पे I can take care of her, फिर तीन दिन रह जाएंगे, so you, you know, इस तरीके से कुछ फ्लेक्सिबिटी करके भी बस कोई 500 डॉलर के करीब मुझे मिले, बस कुछ नाम पर कुछ नहीं था, he had transferred everything on his mother's name or sister's name or whoever, तो कुछ नहीं मिला, that was a bitter experience, but इस दौरान जब मैं इंटिव्यू करने जाती थी, तो Indo-Canadian voice वालों ने मुझे थेखा, and I was offered a job in the voice newspaper, so वहां से मेरी जो South Asian media journey शुरू ही, the editor of the Asian Express newspaper चक्ता था, that was a good experience, तो वहां पर हुआ, फिर I became very sick in 2002, I had colitis, and I had to be laid off, फिर Asian Express, Asian Star शुरू हुआ, they hired me, फिर उनके साथ तो काफी मेरी लंबी इनिंग्स चली, then of course, I joined Red FM, फिर मैं एक, इना, शौर में एक Bollywood का कुछ करती थी, एक प्रोग्रम भी करती थी, so interesting, so फिर इस तरी के से, and then I also went back to school, अच्छा, आके पढ़ाई भी किती है, आके पढ़ाई भी किती है, यहां, आके पढ़ाई भी की, क्युकि मीडिया में पैसे नहीं के जादा, there was not much money that was being given, शुरु-शुरु की बाद करियू, and so I went back to VCC, Vancouver Community College, because मैं जब बिमार पड़ी थी, I started volunteering at PICS, मैं जो तो मुझे लगा कि मैं पढ़ाई कभी, so I went back to school, and I did the TESOL Diploma, teaching English to speakers of other languages, and then as an instructor in diversity community services in PICS में, मैंने काफी काम किया, बहाद अच्छे शुरुदी, तुसी गल मेंशन कीती, के जडे इंडिया देवेचे तुसी discrimination मैसूस नहीं सी कीती, तुसी इत्या के मैसूस कीती, इतना जाओ की, okay है? Discrimination in the sense कि nobody took you serious. Just because you are a woman? Just because, I don't know, I felt it. Or just because you are an immigrant? I was an immigrant, I was a woman, I did not speak Punjabi, I did not look like other immigrants, you know, so they, I think, उनका भी exposure साहद नहा हो, because इतने लोग थे ही यहाँ पर मीडिया में and I think I was one of the sole women in the 2000s at that time who used to actually go out to do interviews and things like that उस दमाने में तो, you know, उपर से लेके नीचे तक देखना जादा बात नहीं करनी और अगर बात करने की कोशिश करना तो एक आपको एफीलिंग दी जाए कि जैसे आप सादा फास्थों, you know, ये तो शहर से है you know, those subtle messages and I would feel very, it wasn't a good feeling initially but like again I said, you know, I have, I think आपी तालन कहले या क्या I built relationships so, you know, very soon I was able to, you know, conquer all of that stuff and build those relationships and those relationships last till today beautiful, beautiful तुसी एथे आगए मीडिया देच कम करना शिरू कर देता जड़ी डिस्क्रिमिनेशन जड़ा थोड़ा जड़ा ओपरा पन तुसी मैसूस कीता एस मुल्क ते विच आखे अपने वलों ही तुसी कोशिश कीती जड़ा ओग जड़ा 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 तुसी फिल करन दी कोशिश कीती ताके तुसी अपनी जिंदगी सोख ही कर सको हुण खोशो जी, बिलकुल, absolutely एक ट्रजेक्री रही है यहां पर वो जो एक्सपीरिंसे इंडिया में थे अल्मोस्ट दस साल का एक्सपीरिंस वो मीडिया के जरिया तो यहां बिलकुल नहीं मिल पाया लेकिन नहीं नहीं एक्सपीरिंसे जड़ गए so I don't have any regrets really you know like मैंने आपको पहले बताया कि I went back to school और जो एक इमिग्रेंस को पढ़ाने का जो मुझे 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 मिला from ELSA as an ELSA instructor तो अनाई में इमिग्रेंस यहां पे जिसे Afghanistan से refugees आये या Kiran refugees from Burma उनको जो वो experience मुझे मिला I think I am a better person today because of those experiences कि again कितना कुछ सीखने को मिला है इस नई देश में और unfortunately I think हम इस नई मैं personally अगर बोलू तो एक इमिग्रेंट की जर्नी ऐसी रहती है कि आप अपनी ही मसलों में जूज कर रह जाते हैं बिल्स पे करने हैं घर करीतना है और अगर चुटियां है तो वापस इंडिया जाना है क्यूंकि आपकी फैमिली हा नहीं है आप चाहते हो कि आप अपनी फैमिली से मिलने जाएं तो वहाँ पैसे खर्स हो जाते हैं तो जो चोटी-चोटी चीजें तो मुझे लगता है कि as an immigrant हम अपना पूरा जो ध्यान है वो इस देश को नहीं दे पाते which is unfortunate and you know I have made a resolve that you know इस मकाम पर आकर I think one needs to explore more one needs to educate oneself more about the experiences that you've had so I'm very happy and I'm satisfied at this point in time and I think life has been good for sure Shruti, दो बेटियां दी माँ हो तुसी है तुसी अपने तजरवेवी सांजे कीते जे हो जा बच्पन तवादासी हो बच्चियां भी बड़ियां हो रही हैं तुदे विच एक यंग विमन तो जड़ा तुसी छोटे होन तो सफर शिरू कीता है विच ब़ूत कुछ देख्या भी है इंडिया दे विच ब़ूत कुछ देख्या इथे ब़ूत कुछ देख्या अज जस मोड ते तुसी खड़े हो इनिया जॉब्स भी चेंज कीतियां ते इना ताही इना लंबात तजर्बा भी हुंदा बहुत कुछ तुसी देख्या हो एथे दोरान शुरूती ने अपने आपने आपनो चेंज हुंदी देख्या ट्रांसफॉर्म हुंदी देख्या के हो जिया तबदीलिया जिदिया तुसी डेलिबरिटली अपने विछले आंदिया हो आपने बेटियों के बाद की अफकॉस अगैन वही यूश्वल जब दूसरी बेटी पैदा हुई लड़ू बातने गए तो लोगोंने लड़ू लेने के बजाए का अरे कोई बात में तीसरा बेटा हो जाएगा अच्छा यदा आप काईड अफ तिंग जब विच इस कभी मुझे दुख होता है कभी हसी भी आती है कभी गुस्वा भी आता है कि हम कहां जा रहे है या मतलब क्यों हम इस सोच को लेकर मतलब अगर है भी तो आपको वो वाई आ यू अजूमिंग एड़ी आता है तो यह जो चोटी चोटी चीज है अगर लगता है कि शुद आ बिकम बिटर अबाउट इट पर नहीं तो यह सोच कर यह देख कर अपने एक्सपिरिंस को लेकर I mean the upbringing मैंने अपनी daughters को दी है वो इस तरीके से नहीं दी है कि भई तुम लड़की हो या लड़का हो you are here and this world is your oyster and you are able to do तुमें जो करना है तुम वो करो to such an extent of Joji आनो लोग मुझे बेफको भी समझते है my older daughter when she was in grade 7 and she said that I am going to boarding school I have to go to a boarding school I said where to go to a boarding school so I thought if she wants to do a experience then we are going to India for a year she went to a boarding school in India I could not talk to her for one month there was a call for 4 minutes and people say you are so lazy I said I know she is safe I know that it is okay so why do I keep it different from that experience if she wants to do it and today she said mom that experience was a fantastic experience in my life's journey one year later she was back again because she was grade 8 and then she had the education system and there then she wanted to go to New York for her master's I said you know so I have never stopped them from doing what they want of course one of the sandskars one of the family values they have to do it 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 not taught them because you are a girl you can't do this see what you want to do in this world and just move ahead the world is your oyster you can do what you want to do your choice is if you don't mind if you have to sit at home if you have to marry good enough that's your choice I have seen a lot of things in Navjot Ji and I think and I think you have also heard this that many people say so-called modern liberal that we have allowed ourselves to be allowed to do it allow what is happening you know I mean you know so these things are in our society they exist and I don't know when it will go when will people in their heads think that women men or anyone else you know whatever gender they choose they are the malik of their own selves and I don't know why we don't give them that opportunity you know and this I strongly feel about this you know whenever there is something I remember I'm sitting at the table and if my brother wants to say I need this and my mother told me to go to my brother you know and the beauty is that I was allowed to have those conversations I was allowed to challenge and this is very important that you have to give your daughters and sons to challenge all the value systems like our father and his mother has a way that the girl needs to sleep fine good enough that is their thinking but now you have to allow that thinking to allow at least to say why is this so that the other will change in the beginning I've always seen a positive person that is energetic person where is this I always feel that I'm that I'm going to get the energy cut because the kids have थोडिया stresses होनिया, होड़ जमेवारियां भी तवड़ते पया जानिया, एद्रोदरो तन उसलाहां होनिया, शिरू हो जानिया, तुसी कम कटादो, तुसी एक करदो, पहली इसलाह ही होंदी है, खासकर के एक औरत नो कि तुम कम करन दी होन देनू जरूरत नी है, जे करदा, ख खोंदी, जो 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 पोजिए जी, बबली, जो भाझाशल करें, हैंव जो बढवाशन कादो, प्रानायम जी जए जाना एक आपको एक डिससोशाशन हो जाता है, जाना एक नहीं सहां हो जाता है, जाना एक पज़ोग नहीं तो पड़ता फेर, भर्य जो लोग परसे कि यह try to listen to a lot of that stuff it's very difficult to comprehend लेकिन जो डुलिजम है या जो अपने अंदर जाक के अपने आपको ही समझना वंस वो जो परते आप खोलना शुरू करेंगे तेन यो रिलाइस कि ये जो चीजे है ना ये बिलकुल माइने नहीं रखती रही रही जो छोटी सी चीजे है इस से कुछ नहीं हता and we do the Theory of Karma believe in the Theory of Karma so I think Yoga has really given me that thing it's not only for my body but I think for my mind as well and यो पहते हैं याप जब पहला सांस लेते हैं और तब certificate शुरू होती है तब आपकी जिंदीशू होती है यह जो सांस लेते हैं आपकी जिंदीश घाता है इस विले तुसी जॉब कर रहे हो, तुसी गवर्मेंट ते विच जॉब कर रहे हो, जे मैं गलत हो, तुसी टीवी कर सकते हो, करेक्ट कर सकते हो, के मिन लगदा है कि इस पोजिशन ते वी कोई पहली साओधियन विमन ही है, जित्थे तुसी कम कर रहे हो, I think so, in the Premier's office, I think so, I am not absolutely sure, but I think so, and you know, they have given me tremendous amount of respect, and I enjoy working there, so, that is great, but like I said, you know, once you start, you come back to that reading, you're doing reading, you're doing a little bit of this yoga and meditation, मैंने एक कोर्स किया था, The Art of Silence, इसमें चार दिनों तक आप बिल्कुल भी बात नहीं कर सकते हैं, चार या पांच दिन तक I think, and you're totally silence, and you, ना आपके बास social media, ना phone है, ना कुछ नहीं है, you're only contemplating, and you're doing certain, you know, आप कुछ कर रहे हैं, but आप ध्धान लगा रहे हैं, या आप कुछ भी नहीं करें, आप बोल नहीं रहें, तो इसमें इसमान महसूस करता है, ना, that was one of the most beautiful experiences I've had, is that you, then you realize, that's the best sound, I think, that's the best sound, exactly, the sound of the silence, तब आप रेलाइस करते हैं कि आप इतनी बडी दुनिया में एक इतना चोटा सा जर्रा हैं, कि, मतलब, आप क्या कर रहे हैं, आप negativity, you know, toxicity, what are you trying to do, so, yeah, so I think, I think I would just say in closing that, life is taught lots of lessons, journey, and I think take everything that it comes with the positivity, because हर चीज के दो पहदू होते हैं, अप, it is your choice कि आपको उसको किस तरीके से लिखना है, कोई negative चीज होती है, आपको, मैं ये सोचती हो कि इसमें से कुछ पॉसितिव ही निकलेगा, इसले हुई है, of course, गुसा आता है, normal human emotions है, लेकिन वो आप एक third party की तरह से उसको view करते हैं, उसे जिंदी की चल रही है, लोग गुसा कर रहे हैं, लेकिन आप उसमें, you are a part of it, because you are part of this, you know, family, या जो भी, but you are also not a part of it, you are looking at it from a third person's perspective, so, यह बहुत काफी interesting or beautiful feeling है, which I am trying to develop more and more, बढ़ा मुश्किल है, I know, बहुत मुश्किल है, पर अज बहुत positive vibes दे के जा रहे हो, तुसी साड़े सुन्डवाले हैं, ते मैं कहांगी के समा कड़िया, तुसी बहुत पर शुक्रिया, शुरूती ये इस गालपाद देले, Thank you so much, Navjoonji, it was so much fun, and I think we should do it again, you and I should sit together. Sure, anytime, thank you so much, thank you. So, say bye-bye, thank you so much, bye.